Hello, Good Morning Students बिटा, पिछली वीडियो में हमने कारक के बारे में पढ़ा था हम कारक का चप्टर कर रहे थे और उसमें हमने चार कारक किये थे कर्ता, कर्म, करण और संप्रदान आज हम पाच्वा कारक अपादान कारक करेंगे देखे, अपादान कारक इसका अर्थ है अपादान से प्रिथक, प्रिथक का मतलब होता है अलग होना और इसमें क्या है पंचमे विभक्ती का प्रियोग होता देखे, किसी वस्तु स्थान, प्राणी, आदी से अलग होने पर जो वस्तु स्थिर रहती है उसमें क्या है अपादानकारक लगता है पंच में विबकते लगते हैं उसे अपादानकारक हों कहते हैं देखिए बेटा जहां अलगाओ की स्थिती आपको दिखाई दे वहाँ क्या है अपादानकारक का प्रियुग होता है जैसे हम कहें कि व्रिक्षात पत्राणी पतनती अब व्रिक्षात व्रिक्ष से पत्ते गिरते हैं ठीक है अब व्रिक्षात पंचमी विबक्ती है यहां क्यों है क्योंकि व्रिक्ष से पत्ते गिर रही है तो अलग कौन हो रहा है पत्ते और स्थिर कौन खड़ा है पेड तो इसलिए जो वस्तु स्थिर रहती है उसमें हम पं गुर्सवार गोड़े से गिरता है, राम हैं ग्रामात आयती, राम गाउं से आता है, महिला कुपात जलमानेती, महिला कुएं से जलाती है, बालक भवन से उतरता है, गंगा हिमाले से निकल रही है, उससे अलग हो रही है, गुर्सवार गोड़े से गिरता है, नीचे गिर जा अलग हो जाता है राम गाहूं से आता है तो राम गाहूं से अलग हो रहा है लग हो रहा है शुक्त गैक्श कारक में काके की शस्री विवक्ति का प्रियोग होता है अब यहां जब किसी वस्तू प्राणी या संग्या का किसी अन्य वस्तू या प्राणी या संग्या के साथ संबंध हो तो वहां क्या है संबंध कारक होता है उसमें शस्ति विवक्ति का प्रियोग होता है जैसे रामस से माता आगज्टी अब राम की माता आती है अब यहां करता तो माता है लेकिन यहां रामस से माता राम की माता आगज्टी आती है रामस से राम की माता ठीक है बिटा तो यहां राम करता है हमारा और अब राम की माता आगज्टी आती है ठीक है यहां माता का संबन आने से लेकिन करता का संबन नहीं है। अब यहां राजा का कुत्र है। आब अधिकरन कारक करता के आधार को हम अधिकरन कहते हैं। थीक, अधीक्रन कारक का, जिन है मि और पर और व्यभक्ति कौन सी लगती है, सब्तमी व्यभक्ति. देखो, क्रिया के आधार को हम कहें, कि पक्शी पेड़ पर बैठे हैं. अब पक्षी करता है हमारा लेकिन वो कहां बैठे हैं पेड़ पर तो उनका बैठने का अधार क्या है पेड़ है पक्षी आकाश में उड़ते हैं तो उनके उड़ने का अधार क्या है आकाश है जैसे यह वाक्य दिया गया है सहे ग्रामेह वसती कि वह गाउं में रहता है तो उसका रहने का अधार क्या है गाँ तो बीटा ये अधीकरन कारक है तो बीटा इस तरह से हमने अपने सभी कारकों के बारे में जाना और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में भी आ गई हूँ अगर फिर भी आप लोगों को लगे कि हमें अच्छे से क्लियंड हुए तो आप अपने कक्षा अध्यापक के अध्यापिका से इस बारे में पूछ सकते हैं धन्यवाद